फिरुजाबाद में मौत का आंकडा हुआ 51, अभी तक 68 बच्ची देंडू पॉजट सौशेया हॉस्पिटल में सभी बैद फुल हो जाने पर दूसरी बिल्दिंग में भी बच्चों की भर्ती हुने का सिलसिला जारी नई निर्माना धीन बिल्दिंग में लगाए गए 100 बैट मेडिकल कॉल्स में इस समय 475 मरीज हैं भर्ती जिनमें बासक्त मरीज नई बिल्दिंग में हैं और बाकी सौशेया की पुरानी बिल्दिंग में भर्ती हैं मौत का आंकड़ा 51 के पार फिर उचाबाद में देंगू भुखार का फ्रकोप इतना है कि लगातार बच्चों हॉस्पिटल में भर्ती बोरुखी हैं यहां तक की प्राइवेट हॉस्पिटल भी पुर्वो चुके हैं स्वशासी और राज यह चिकित्सा महाविद्याले की सौशेया मात्रे एवं शिशू चिकित्सा अभी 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 बूर चुका है और बच्चों का आना बर्तार थे सौशेया हॉस्पिटल भच्चाने के कारण नई यर्माना की बिल्दिन में भी मरीजों का इलाज चल रहा है इस दिल्दिन में 200 लगाए गए हैं आज सुदन से की मरीजों का लगातार आना जारी है मेडिकल कॉलेज में इस समय 475 मरीज है जिनका उपचार चल रहा है जिसमें 78 बच्ची देहू पॉजिटीव है लोगी चिकित्सा अधिकारी की माने तो चनपर में अभीता की क्यावल मौफ नी चुकी है जिल्में देखते बच्ची शामिल हैं पर चलो जो टेखते बच्ची माने तो पॉजिए जेखते बच्ची माने तो बच्ची षब हैं इस समय मेरे पास 475 मरीज भरती हैं, जिसमें 62 मरीज हमारे जो निर्माना धिन नया भवने उसमें भी भरती हैं, बाकी इधर पुरानी विल्डिंग में भरती हैं.